Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, आज वो कैसा फील कर रहे हैं, theirfeelingstoday। सो ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट है रीडिंग और timeless है। सो सबसे पहला कार्ड हमारे पास आ गया है knight of cups. So I feel कि जैसे इनके दिल में कुछ है जो वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। ये रोमांटिक फीलिंग्स भी हो सकती हैं, ये केयर, कुछ कुछ भी हो सकता है जो अभी तक उन्होंने आपको बताया नहीं है, but it's very sweet, it's very loving जो भी इन्होंने आपसे छुपाया हुआ है और ये आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, बट थोड़ा हेजिटेंट हैं। फिर है हमारे पास फाइव ऑफ वॉन्ड्स। सो ये तो कोई आपके सीक्रेट एडमायरर भी हो सकते हैं, उनको डर लगता है अपनी फीलिंग्स बताने से कि कहीं आप नाराज़ ना हो जाएं, कहीं आपको गुस्सा ना आ जाए। सो ये कोई ऐसे इंसान हो सकते हैं कि जिनसे आपका आमना सामना होता रहता है या कभी कभार हो जाता है, और ये दूर दूर से आपको एडमायर करते हैं और ये डरते हैं कि कहीं आप आप डांटे ना, लड़ाई ना हो जाए अगर वो आपको बता दें अपनी फीलिंग्स। फिर है हमारे पास द एम्परर। सो ये आपके पर्सन भी हो सकते हैं ऑफ कोर्स, जो थोड़े से गुस्से वाले हैं, जो थोड़े से ज़िद्दी हैं और जो ऐसा लगता है कि बहुत ही ज़्यादा सीरियस इंसान है, बट डीप डाउन उनके दिल में बड़ी फीलिंग्स हैं आपके लिए, बट वो कंट्रोल करते हैं। सो ये दो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। किंग ऑफ वॉन्ड्स, सो बहुत अट्रैक्शन, बड़ा बड़ा पैशन है इनके दिल में आपके लिए, आज बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं। और ये कोई ऐसे इंसान भी हैं कि जो बहुत ही कैरिज्मेटिक हैं, बहुत ज़्यादा लोग इनसे अट्रैक्ट होते हैं, हैंडसम हैं बहुत ज़्यादा या ब्यूटीफुल हैं, मेल हो या फीमेल। फिर है हमारे पास किंग ऑफ पेंटिकल्स, कोई डॉक्टर भी हो सकता है, कोई पुलिस में हो सकता है, कोई नर्स भी हो सकती है, कोई चैरिटी का काम हो सकता है करते हों। फिर है हमारे पास टेन ऑफ सोर्ड्स, ये आपके एक्स भी हो सकते हैं। सो जो जो पॉसिबिलिटीज़ मुझे नज़र आएंगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, आप में से कोई हो सकता है इन्फ्लुएंसर हो सकता है, कोई टैरो कार्ड रीडर हो सकता है, बट आपकी पर्सनैलिटी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा, और करिज्मेटिक है। फिर है हमारे पास nine of pentacles. So I definitely feel कि आप दोनों बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हैं। So with this cat I definitely feel कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा विजडम है। मैं हमेशा ये भी कहती हूँ। सो किसी ने ये बोला कि ब्लैक कैट विजडम का सिंबल नहीं होती, बैड लक का होती है, बिल्कुल रॉन्ग है ये, ये सारी बातें बनी हुई हैं। Black cat is a symbol of wisdom. So अगर आप ये रिसर्च इसके ऊपर करें, थोड़ा सा अपने नॉलेज को बढ़ाएं तो आपको पता चलेगा।
Black cat is a symbol of wisdom. So आपके अंदर बहुत ज़्यादा विजडम है। एटलीस्ट इन कार्ड्स में black cat is a is symbol of wisdom. So it's wrong. ये बातें बनी हुई हैं कि काली बिल्ली रास्ता काट ले तो वो बहुत गलत हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। सो, ये सारी आपकी असम्पशंस होती हैं जो आपकी रियलिटी बनाती हैं। सो, अगर आप किसी भी चीज़ से कोई ऐसी चीज़ अटैच कर लेंगे, यानी प्लेसिबोज जिन्हें कहते हैं, उन पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। बट एनीवेज़, आज बात हो रही है कि आपके पर्सन क्या फ़ील कर रहे हैं आपके लिए। So bottom of the deck पर वी हैव द हेरोफेंट। और बातें करते करते मैं इसको शफल करने लगी थी, बट इट्स ये ज़रूरी था आना सामने, it was meant to be. So ये इंसान आप, ये आपका इनके साथ एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। I definitely feel that. And I also feel के जो प्रॉब्लम आप लोगों के इस कनेक्शन में आ रहा है वो ये है कि आपके पर्सन भी बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन हैं और आप भी बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन एनर्जी में हैं। सेम जेंडर भी मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। सो um, हम सब के अंदर मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जीज़ दोनों होती हैं। सो, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, आप इस वक्त बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन एनर्जी में हैं और आपके पर्सन भी मेल हो या फीमेल, वो भी बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन एनर्जी में है। सो इस वजह से आप दोनों का ये कनेक्शन अभी बैलेंस नहीं हो पा रहा, सेम फ्रीक्वेंसी पर आप लोग नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि जो फेमिनिन होती है उन्हें आ, कोई एफर्ट नहीं करनी चाहिए, यानी या फेमिनिन जो होती है वो रिसीवर होती है और फेमिनिन को रिसेप्टिव एनर्जी में होना चाहिए और जो मैस्कुलिन है उन्हें परस्यू करने वाला होना चाहिए। सो इस वक्त आपके कनेक्शन की डायनामिक मुझे थोड़ी सी जैसा मैंने आपसे कहा कि आप लोग सेम फ्रीक्वेंसी पे नज़र नहीं आ रहे हैं और शायद दोनों ही ज़िद में हैं, दोनों ही कोई एक्शन नहीं लेना चाह रहे हैं, दोनों ये चाह रहे हैं कि सामने वाला एक्शन ले, सामने वाला, सामने वाले की तरफ से कोई मूवमेंट हो। सो आपके पर्सन भी शायद इसी एनर्जी में है, बट इनके दिल में आपके लिए प्यार है और ये एक्सप्रेस भी करना चाहते हैं अपना लव आपसे। सो ये मुझे आज की रीडिंग में नज़र आया है। कुछ भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.